नमस्ते फ्रेंड्स, Gardening with Vandana में आपका स्वागत है। आज मैं आपको ये जो एडिनियम के आपको फूल दिख रहे हैं, इसी एडिनियम को सीड से कैसे लगाते हैं आज इसी के बारे में बताऊंगी और वो सीड में लगा के आपको दिखाऊंगी। मैंने कुछ सीड लिए हुए हैं मेरी फ्रेंड से। तो ये देसी वैरायटी के अडेनियम्स होते हैं जिन पे कि ये जो आप अभी देख रहे हैं फूल, ये ग्राफ्टेड एडिनियम है, तो इसी के ऊपर ग्राफ्ट किया जाता है। और जो हम वैरायटी अभी सीडलिंग करने जा रहे हैं वो नॉर्मल सी वैरायटी होती है, उस पर फूल ये जैसे देखिए ये डबल पेटल के फूल आए हुए हैं, उस पर सिंगल पेटल के फूल आते हैं, पर फूल उसके भी अच्छे होते हैं और कोडेक्स बहुत मोटे मोटे होते हैं। तो अब मैं आपको दिखाती हूँ सीड कैसे होते हैं एडिनियम के। तो ये देखिए फ्रेंड, कुछ मैंने सीडलिंग कर रखी है और कुछ ये एडिनियम के ये सीड हैं और इन्हीं को मैं रोपित करके आपको दिखाऊंगी। और एक्चुअली में एडिनियम के जो सीड लगते हैं फ्रेंड, वो कुछ कुछ इस तरह से होते हैं। ये देखिए ऐसे इनके किनारे किनारे रोए लगे रहते हैं और हम जब बीज को रोपित करते हैं तो इसको ऐसे हम हटा लेते हैं। ये देखिए इसको ऐसे हटा करके और ये फेंक देंगे, ये जो रुई जैसा है इसको हम फेंक देंगे और ये हमारी सीडलिंग तैयार हो गई। ये देखिए ये जो है यही सीड होते हैं एडिनियम के और इसी को हम जर्मिनेट करते हैं तो एडिनियम के प्लांट्स तैयार होते हैं। ये आप देखिए ये जो इस तरह के जो एडिनियम दिख रहे हैं ये सब वही हैं सीडलिंग से ही, और ऊपर इनके जो मनपसंद वैरायटी जो होती है उसको ग्राफ्ट कर दिया जाता है। ये देखिए इस तरह के ग्राफ्टेड एडिनियम के फूल होते हैं जो कि कई तरह के हैं मेरे यहाँ। जब जब उसमें फ्लावरिंग होती है तो मैं ऑलरेडी आपको दिखाती ही रहती हूँ। एडिनियम के सीड लगाने के लिए फ्रेंड मैं इस तरह का ये सीड वाला ट्रे लेके आई हूँ। वैसे कोई ज़रूरी नहीं है कि इस तरह की ट्रे आप लेके ही आइए, ये मेरे पास था इसलिए मैं इसे यूज़ कर रही हूँ। आप सिंपल किसी भी गमले में आप यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये ट्रे कोई इतना ज़रूरी नहीं है कि आप अब सीडलिंग करने के लिए ये ट्रे ले आएँ। और इसमें जो मैं मीडिया डाल रही हूँ ये सिर्फ बालू है और इसमें मैंने थोड़ा सा कंपोस्ट मिला रखा है। वो आप थोड़ा सा अगर गोबर की खाद मिला रहे हो, बहुत ज़रा सा एक मुट्ठी बस आप केवल इतनी उसमें मिलाइए, उतना ही काफ़ी होता है, क्योंकि अभी हम सीड germination कर रहे हैं, इसमें अभी किसी खाद पानी की ज़रूरत नहीं होती है। अभी केवल हमें बीजों को उगाना है, तो उसको उगाने के लिए सिर्फ बालू और ज़रा सा उसमें अगर आप कंपोस्ट मिला सकते हैं तो मिलाइए, नहीं भी मिलाएंगे तो भी कोई बात नहीं है, बहुत अच्छे से उग जाते हैं ये सीड बहुत नॉर्मली। और एडिनियम के जो फूल होते हैं फ्रेंड वो बेहद खूबसूरत होते हैं और बहुत ज़्यादा केयरिंग प्लांट नहीं है, बहुत कम पानी देना होता है इसमें। और एकदम अगर आप बहुत बिजी हैं, आपको बहुत ज़्यादा टाइम नहीं है गार्डनिंग का, तो भी आपके यहाँ ये अच्छी अगर धूप आती है तो एडिनियम के में फूल बहुत अच्छे आते हैं और बिना किसी केयर के, क्योंकि ये डेजर्ट rose इसको कहा जाता है, ये रेगिस्तान का पौधा है। और ये देखिए मैंने इस तरह से ये पूरे भर लिए ट्रे। और अब हमें क्या करना है कि हल्की हल्की, हालांकि ये बालू गीली है, अगर नहीं गीली है तो आप थोड़ा सा इसको गीला भी कर लें। और हमेशा इस तरह की जो सीडलिंग हम करते हैं तो उसको ये स्प्रेयर से ही पानी दिया जाता है। इस तरह की ही स्प्रेयर बॉटल से दें, वरना सीडलिंग को चोट लग सकती है और जिससे कि उसकी germination में दिक्कत हो सकती है। तो अब हमें क्या करना है, ये मैंने ले लिया है और आप बालू में ही लगाएं या फिर आप केवल वर्मी कंपोस्ट में भी लगा सकते हैं, लेकिन बालू में लगाना इसको बहुत अच्छा रहता है। इसमें कोई दिक्कत नहीं है, आप एकदम अच्छे से लगा सकते हैं, जैसे कि अभी मैं लगा रही हूँ। तो अब मैं इसे करती हूँ किनारे। और ये देखिए ये सीड है और सीड का कुछ मैंने जर्मिनेट किए हैं, अभी उसको भी दिखाऊंगी कि ये कैसे निकल के आते हैं। और ये सिंपल ये जो सीड है, एक एक को ले करके आपको इसमें ऐसे रख देना है और हल्का सा प्रेस कर देना है, बहुत ज़्यादा गहराई में नहीं दबाना है। ये देखिए 0.25 मिलीमीटर आप दबा देंगे, उतना ही काफ़ी है। और एक में एक ही डालिएगा। ये देखिए ऐसे रख लिया है। और इसी तरह से मैं अभी आपको सब सीड रख करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड, ये मैंने सीड एक एक करके इस पे रख लिए हैं और बस करना कुछ नहीं है, हल्का सा इसे बस प्रेस करके और इसे बस ढक देना है। ये देखिए हल्का सा बस, बहुत ज़्यादा नहीं। ये देखिए ये बस ज़रा ज़रा सा ऊपर से हमें ढक देना है, बहुत गहराई में नहीं डालना है सीड को। ये देखिए पूरी तरह से हो गया है। अब हम इसमें फंगीसाइड पाउडर मिला करके और स्प्रेयर से ही पानी देंगे। अब हम फंगीसाइड मिला हुआ पानी साफ मैंने मिलाया हुआ है, इस पानी में हल्का हल्का सा ग्रीन पानी हो जाता है। और फिर अब हम पूरी सीडलिंग में ऐसे अच्छे से पानी दे देंगे, पूरी तरह से गीला कर लेंगे। और अगर कभी सीड नज़र आ जाए तो उसे फिर से दबा देंगे। ये देखिए ये पूरा मैंने पानी दे दिया है और इसे किसी छायादार जगह में हम रख देंगे। तो ये 2 से 3 दिन मुश्किल से लगते हैं कि आपको germination दिखाई देने लगेगी। बालू में बहुत अच्छी germination होती है। आप कोई भी सीडलिंग कर रहे हो, बालू में अगर कर रहे हैं तो बहुत अच्छे से आपको दिखाई देगा कि पौधे निकल आ रहे हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, ये इस तरह से हमने लगा लिया है और इसी तरह से मैंने पहले से ही लगाया हुआ है, उसको भी मैं आपको दिखाती हूँ।
ये देखिए फ्रेंड, ये लगभग 4-5 दिन हो गए हैं मुझे लगाए हुए और ये देखिए कितने अच्छे से इसके germination हो गई है। और इस वाले में तो मैंने थोड़ा महीन बालू लिया हुआ है, लेकिन फ्रेंड उस समय मेरे पास महीन बालू नहीं था तो ये मोटे मोटे टुकड़े में ही मैंने लगा दिया था। तो ये एडेनियम के सीड देखिए कितने अच्छे से उगाए हैं। तो इन्हें जब ये अभी तो 2 पत्तियां ही हैं, ये ट्रू लीफ नहीं है। जब इनकी ट्रू लीफ 4 निकल आए तब हम इसको छोटे छोटे किसी कप में ट्रांसप्लांट करेंगे। तो वो जब ट्रांसप्लांट करूँगी तो वो भी मैं आपको दिखाऊंगी। और इस तरह से, और हमेशा इसमें पानी का ख्याल रखना है। वैसे तो एडेनियम में बहुत ज़्यादा पानी नहीं चाहिए, लेकिन सीडलिंग में जब हम लगाते हैं तो पानी का ज़रूर ध्यान रखें। इसको बिल्कुल सूखा नहीं होने देना है, क्योंकि जब भी आप कि यहाँ मिट्टी सूखने लगेगी, बालू सूखने लगेगा, तो उसमें क्या है कि germination प्रोसेस रुक जाता है। इसलिए इसमें पानी का ज़रूर ख्याल रखें। सुबह शाम इसमें पानी दें और छायादार जगह पर रखें। 1-2 दिन में जब germination होने लगती है धीरे धीरे तो हल्की सी धूप में रखें। इस समय बारिश हो रही है तो अगर कभी बारिश होती है तो अगर धीमी धीमी बारिश होती है तो फ्रेंड आप उसको ऐसे खुले में ना रखें। धीमी धीमी हो रही है तब तो छोड़ सकते हैं, लेकिन तेज़ बारिश हो रही है तो इसको आप छायादार जगह पे रखें। और इस समय का जो टाइम है, यानी बरसातों का टाइम जो है, वो एडेनियम की सीड लगाने के लिए बहुत ही अच्छा टाइम है। तो आप इस समय सीड लगा सकते हैं। और ये देखिए कितने प्यारे प्यारे से प्लांट निकल आए हैं। और इतने सारे प्लांट का देखती हूँ मैं अब क्या करूँगी, कहाँ लगाऊँगी। <laughs> और ठीक है, तो एडेनियम के सीड लगाने की पूरी जानकारी लगभग मैंने आपको दे दी है। तो आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। नमस्ते फ्रेंड्स।